यहाँ पे ये इनके टीचर हैं और सीएसएस के मेंटोर हैं। ये सब लोग सीएसएस के स्टूडेंट्स हैं। तो यहाँ पे ओपन एयर क्लास हो रही है। पाकिस्तान में मुकीम सभी पाकिस्तानियों और पूरी दुनिया में मुकीम बस मुकीम हमारे ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को Mask Reporter का सलाम। आज हम मौजूद हैं बाग जिन्ना पार्क में और जुमे का दिन है, बहुत सारे लोग जुमे की नमाज़ पढ़ने आए हैं। तो सारे यंग वोटर्स हैं, हम कोशिश करते हैं इनसे पूछने की कि इनकी क्या चॉइस है। तो लेट्स मूव, आ जाओ। अस्सलाम जी।
जी वालेकुम सलाम।
ब्रदर, इलेक्शन आ गए हैं, आपका वोट किसके लिए?
सबसे पहले हम तो जो पार्टीज़ हैं ना, ये pti या मुस्लिम लीग या बाजी बाकी जो है ना, मैं तो उनको वोट कास्ट नहीं करूँगा। मैं नेशनल जो नेशनलिस्ट पार्टीज़ है ना, जैसे पख्तूनख्वा हो गया, पीएनएपी हो गया, आ, मैं सबसे पहले उनको प्रेफर करना चाहूँगा।
आप मतलब कह रहे हो कि आप अपनी इलाकाई पार्टी को प्रेफर करोगे?
जी, क्योंकि यहाँ पे इनकी हमारे रिप्रेजेंटेटिव्स नहीं होते हैं ना कि नेशनल असम्बली में ना प्रोविंशियल असम्बली में। तो मुझे नहीं लगता कि जो हमारे ग्रीवेंसेस है ये जो नेशनल या बड़े पार्टीज़ है वो एड्रेस कर सकते हैं।
इनका कहना है कि ये मेन स्ट्रीम पार्टी के बजाय अपनी नेशनलिस्ट पार्टी को वोट देना पसंद करेंगे। अस्सलाम वालेकुम जी।
वालेकुम सलाम।
ब्रदर, आपकी क्या चॉइस है?
हम मैं तो वोट pti को ही दूंगा और वो इस हवाले से इनका तो अपना व्यू है क्योंकि हम बलूचिस्तान से हमारा ताल्लुक़ है। जो भी पार्टी नेशनल लेवल पे आई है उन्होंने बलूचिस्तान के लिए कोई ख़ास काम नहीं किया। सिर्फ इमरान खान साहब जब आए थे उन्होंने अठहत्तर अरब रुपए रिलीज़ किए थे ज़ोब से लेकर क्वेटा तक रोड डबल करने के, और उसके बाद इमरान खान साहब ने ही कराची टू क्वेटा जो रोड था वो डबल करने के लिए उन्होंने पैसे रिलीज़ किए थे। उससे पहले जब नून लीग की गवर्नमेंट थी या पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट थी, उन्होंने बलूचिस्तान के लिए कोई काम नहीं किया। तो इसीलिए मैं जो pti को प्रेफर करता हूँ।
इस भाई का कहना है कि वो प्रेफर करेंगे जो मेन स्ट्रीम पार्टी है pti, और उन्होंने बहुत सारे काम भी गिनवाए हैं pti के, तो आगे मूव करते हैं जी। थैंक यू ब्रदर। अस्सलाम वालेकुम जी।
वालेकुम अस्सलाम जी।
ब्रदर, इलेक्शन आ गए हैं, आपका वोट किसके लिए?
मेरा वोट जो है वो जमात इस्लामी के लिए है।
जमात इस्लामी के लिए। इलाका कौन सा है आपका?
मेरा राजनपुर है।
राजनपुर। आगे मूव करते हैं जी, आ जाओ। अस्सलाम वालेकुम जी। ब्रदर, इलेक्शन आ गए हैं, किसके लिए वोट?
वोट तो यार इमरान खान।
क्योंकि हम यहाँ पे यंग वोटर्स हैं ना, तो हमारे जो वीडियो का टाइटल है वो ये है कि यंग वोटर्स क्या सोच रहे हैं, इसलिए हम मोस्टली यंग वोटर्स से इंटरेक्शन कर रहे हैं। आपका वोट pti के लिए?
हाँ जी, बिल्कुल।
हर हाल में? आगे चलते हैं जी। ये यंग वोटर थे, इनका वोट है pti के लिए। अस्सलाम वालेकुम जी।
अस्सलाम।
ब्रदर, इलेक्शंस आ गए हैं, किसके लिए वोट?
804।
804, ये कौन सा नंबर है?
कैदी नंबर 804।
ये किसी कैदी का नंबर है। कहाँ पे है ये कैदी?
कैदी अडियाला में।
अच्छा, मतलब कैदी को वोट देंगे?
जी इंशाल्लाह।
कैदी को वोट देने के पीछे क्या लॉजिक है?
बहुत सारी रीजंस हैं जिसमें बंदा ईमानदार है और ये गंजों से वो आजमा चुके हैं पहले ही।
आपका कहना है कि बंदा खड़ा है और खड़ा भी है।
खड़ा है पाकिस्तान में खड़ा है कहीं बाहर नहीं भाग रहा।
बिल्कुल जी, बहुत सारे लोग इसलिए भी इमरान खान को आइडियलाइज़ करते हैं कि वो खड़े हुए हैं, भाग नहीं रहे। को वोट देंगे?
हम तो pti को देंगे।
हर हाल में?
खान हर हाल में। और कोई
यार वोट तो अपनी जगह हम अपनी जान भी कुर्बान कर देंगे pti के।
आपसे मैं पूछता हूँ, बिल्कुल आपकी बारी आएगी।
वाह भाई वाह।
<laughs> आप बिल्कुल आप बिल्कुल इसी जज्बे से बोलिएगा, आपकी बारी आएगी। अच्छा, तो आपका वोट इमरान खान के लिए?
जी इमरान खान के लिए और कोई।
ज़बरदस्त ही है। ब्रदर आपका वोट?
किसी के लिए नहीं।
इसकी क्या वजह है?
नहीं, वोट ही कास्ट नहीं करूँगा।
इसकी क्या वजह है?
वजह ये है कि कोई डेवलपमेंट ही नहीं हुई पाकिस्तान में, किसी पार्टी ने कुछ किया ही नहीं है।
लेकिन इसका हल ये तो नहीं है कि आप पॉलिटिकल प्रोसेस से अलग हो जाएं।
ना वोट बायकॉट तो कर सकता हूँ मैं।
आप अपना प्रोटेस्ट रिकॉर्ड करवाना चाहते हैं, वोट ना कास्ट करके।
जी बिल्कुल। वोट ना कास्ट कर।
अस्सलाम वालेकुम जी।
वालेकुम सलाम।
अब बोलिए आपकी क्या चॉइस है?
आ, मैंने कहा आप जो ना वोट की बात कर रहे थे, मैंने कहा वोट तो अपनी जगह हम खान साहब के लिए अपनी जान भी कुर्बान कर देंगे यार।
खान का, खान के लिए जान भी हाजिर है जी। ऐसे जनूनी वोटर्स भी हैं जो हमें मिलते हैं यहाँ पे। बड़ी अच्छी बात है। अस्सलाम वालेकुम जी। दो और यंग वोटर्स मिल गए हैं। अस्सलाम वालेकुम सर।
वालेकुम सलाम, क्या हाल है?
हमारे जो वीडियो है वो इसका टाइटल ये है कि यंग वोटर्स क्या सोच रहे हैं, क्योंकि देखा जाता है कि जो एज ग्रुप है ना डिफरेंट, कुछ लोग क्या सोचते हैं, कुछ लोग क्या सोचते हैं। हमने तो सोचा कि चलो यंग वोटर से पूछते हैं कि वो क्या सोच रहे हैं। इलेक्शन आ गया, किसको वोट देंगे?
देखें, सबसे पहले मेरा एक तो मैसेज तो ये है कि वोट देना बहुत ज़रूरी है। अगर हम कहें ना जी हम वोट नहीं दे रहे तो हम अपना नुकसान कर रहे हैं। हम अभी प्रोसेस में हैं, हमारा मुल्क अभी नया बना है, साठ सत्तर साल का मुल्क कोई मुल्क नहीं होता। हमारे जो हमसाए हैं वो हज़ारों साल पुराने मुल्क हैं, हिंदुस्तान भी, ईरान भी, अफ़गानिस्तान भी। हमारा मुल्क नया है, हमें वोट देना है। ये नहीं सोचना कि कौन आएगा और कौन नहीं आएगा। हमें हर हाल में अपनी राय का इजहार करना है। उससे क्या होगा कि ख़ुद ब खुद अल्लाह ताला एक ऐसा फ़िल्टर लगाएगा कि हमारे हुक्मरान छनते छांटते छांटते हम एक अच्छा हुक्मरान पैदा कर लेंगे। हमें वोट देना है, सबसे पहले तो ये मैसेज है।
सर ऐसा ही है, मैं क्योंकि वोटर्स करते हुए ये सर्विस करते हुए मुझे तीन चार दिन हो गए, मैं काफ़ी ऐसे वोटर्स से मिला हूँ जो ये कहते हैं कि हम वोट नहीं देंगे। तो मेरा भी एग्जैक्ट यही मैसेज है कि हालात जैसे भी हों, फेयर हों या अनफेयर हों, आप वोट लाजमी कास्ट करें और एक टाइम ऐसा आएगा कि आपकी वोट की जो वक़्त है वो बहाल हो जाएगी।
बहुत बड़ी गलती, बेसिकली वोट ना दे के आप जो दूसरी कुव्वतें हैं ना उनको आप दावत दे रहे हैं, आप टूल बन रहे हैं। बेसिकली आप उनको वोट दें, सबसे पहले आप वोट दें, फिर आप ये सोचें कि हमने किसको देना है। उसमें सबसे अच्छी प्रायोरिटी होनी चाहिए कि आप अपनी किसी ऐसी जमात को ज़रूर दें जो आपकी मज़हब का ख्याल रखे। हमारा मुसलमानों के नाम पे मुल्क बना है, हमारे दीन तख्त पे जब भी आएगा जब हम वोट देंगे भाई, घर बैठ के हम वोट नहीं कर सकते। सबसे पहले हमें ये देखना है कि कौन सी जमात है, थोड़ी बहुत जैसी भी है, चलो कुछ दीन का ख्याल करती है ना, उसको वोट दे दें। आप वोट दे दें, बाकी अल्लाह का काम है, वो खुद ही ठीक कर देगा मुल्क।
अब आप बताएं किसको दे रहे हैं आप?
देखिए, मैं तो बेसिकली हूँ नून का, तो मैं तो nawazsharif को ही दूंगा, क्योंकि वो जो है ठीक है, बहुत बेहतर है। आजकल के हालात में अगर हम देखें ना, आजकल का जो हमारा हालात है, हम कर्ज में फंसे हुए हैं, तो नून लीग जो है ना इसको निकाल देगी। नवाज़ शरीफ एक अच्छा लीडर है, उन, उनके साथ पूरी टीम है। सबसे बड़ी बात है उनके पास एक टीम है। पीपल्स पार्टी के पास टीम नहीं है। आपने देखा pti के पास टीम नहीं थी इसलिए वो मार खा गए। नून लीग के पास ये एक वाहिद ऐसी जमात है जिसके पास टीम है, तो मैं तो नून लीग को।
इन भाइयों का कहना है कि नून लीग जो है वो प्रॉपर टीम के साथ मैदान में उतरेगी। आप अच्छा, आपकी चॉइस सेम सेम है। ओके जी, आगे मूव करते हैं जी। आपका वोट किसके लिए?
हाँ, मेरा वोट तो nawazsharif के लिए है, इसलिए क्योंकि मैं बेसिकली लाहौर का हूँ और लाहौर में उनकी पॉलिसीज़ बहुत अच्छी रही हैं। और अगर कंपेयर किया जाए pti और pmln को तो 2013 से 18 तक का जो इनका पीरियड था ना, वो 18 से 22 तक से काफ़ी बेहतर था। मतलब nawazsharif दौर से पहले भी जो था ये पीपल्स पार्टी का दौर, उसमें भी बहुत ज़्यादा महंगाई और ये चीज़ें थी, और उसके बाद भी बहुत ज़्यादा हुई, लेकिन उनका जो दौर था ना वो थोड़ा बेहतर रहा था, इसलिए मैं तो nawazsharif।
ये भाई भी nawazsharif के वोटर्स हैं, तो अब आगे मूव करते हैं। क्यों जी?
वालेकुम सलाम।
सीएसएस के स्टूडेंट हो?
जी बिल्कुल।
कहाँ से हो?
हम पन्नो आकिल सक्खर सिंध से।
सिंध से। इलेक्शंस आ गए हैं, हम यंग वोटर्स की चॉइस पूछ रहे हैं, आपका वोट किसके लिए?
अ, अभी फ़िलहाल तो हमें कोई ऐसा कैंडिडेट जो है अ, दिख नहीं रहा जिसको हम वोट दें, और वोट वोट एक अमानत होती है, तो हम अप, अपनी अमानत में ख़यानत नहीं करेंगे ना, इस वजह से हम किसी को वोट नहीं देंगे।
वोट देंगे नहीं। अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम सलाम जी।
आपकी क्या चॉइस है?
सर pti।
Pakistan Tehreek Insaf.
जी जी।
आप कहाँ से हैं?
हम सिंध से।
सिंध से हैं। ये बड़ी आ, मतलब कि देखने वाली बात है कि सिंध के लोग भी जो हैं वो भी अपनी जो पॉलिटिकल एक अप्रोच है उसमें थोड़ा चेंज लेके आ रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम जी।
जी वालेकुम सलाम।
ब्रदर, आपका वोट किसके लिए?
सर pti।
pti। आप भी सिंध से हैं?
जी सिंध से।
अच्छा, वैसे देखने में जो एक <clears throat> एक ट्रेडिशनल सोच है जो कहते हैं कि हाँ भाई सिंध के लोग हैं वो ज़्यादा पीपल पार्टी की तरफ इंक्लाइंड हैं, लेकिन मैं देख रहा हूँ कि कुछ यंग वोटर्स जो हैं उनकी जो पॉलिटिकल इंक्लिनेशन में चेंज आ रहा है, इसके पीछे क्या वजह है?
सर जी देखें, जो पॉलिटिशियन जो भी होता है अब इस दौर में पाकिस्तान में ठीक तो कोई भी नहीं है। हम करते हैं कंपैरिजन, तो कंपैरिजन में जो हमें अच्छा लगता है वो इमरान खान लगता है।
कह रहे हैं कि कंपैरेटिवली इनको इस वक्त जो पॉलिटिकल लॉट में जो लीडर्स अवेलेबल हैं उसमें इनको इमरान खान बेहतर लगता है, इसलिए इनकी चॉइस होगी pti। Thank you brother.
वालेकुम सलाम।
ब्रदर किसको देंगे वोट इस इलेक्शन में?
इंशाअल्लाह pti को।
आप भी pti को दे रहे हैं?
जी जी।
pti की काफ़ी मैसिव सपोर्ट है यंग वोटर्स में। आप कहाँ से हैं?
मैं सिंध से हूँ।
आप भी सिंध से हैं?
जी।
क्वाइट एस्टॉनिशिंग। इसके पीछे क्या वजह है?
इसके पीछे तरक्की और जो सच्चाई है वही वजह है।
और एक पॉलिटिकल चेंज भी देख रहे हैं आप, आप चाहते हैं कि कोई पॉलिटिकल चेंज आए?
कोई इम्प्रूवमेंट आनी चाहिए। ये सेम पार्टीज़ हैं और वही नेपोटिज्म चल रही है।
वही जो एक सेट पैटर्न ऑफ पॉलिटिक्स है, एक set pattern of political narrative, आप उससे हटना चाहते हैं।
जी और कोई चेंज आनी चाहिए।
बिल्कुल, और यंग वोटर्स ये चेंज ला सकते हैं। Thank you brother. आगे चलते हैं जी। अभी देख रहे हैं, मुझे लगता है बात ज़रूर करेंगे। अस्सलाम वालेकुम जी।
वालेकुम सलाम सर।
ब्रदर, यंग वोटर से पूछ रहे हैं उनकी पॉलिटिकल चॉइस क्या है, आपको भी बताना पड़ेगा किसको देंगे वोट।
सर हम बलूचिस्तान के हैं, हमसे चॉइस नहीं पूछा जाता, हम पर मुसलत किए जाते हैं लोग।
आप पर मुसल्लत किए जाते हैं, लेकिन आप अपने वोट की ताकत से जो मुसल्लत करने वाले हैं उनको एक बड़ा ताकतवर पैगाम दे सकते हैं।
सर वोट तो देते हैं, लेकिन उस वोट पे जो हमारे उम्मीदवार है, कैंडिडेट, उनको नहीं वो जितवाया जाता और अपने चॉइस के लोग लाए जाते हैं।
आपकी चॉइस क्या है? अगर आपको आपने देना है वोट और अपनी पसंद का देना है तो आप किसको दोगे?
तो वहाँ रीजनल या ऑल ओवर पाकिस्तान?
आपकी चॉइस क्या है कि आप आपके हलके में समझ लो pti, नून लीग, आपकी नेशनलिस्ट पार्टियाँ हैं, तो आप किसको वोट दोगे?
सर मैं pti को। जी।
ब्रदर आपकी क्या चॉइस है?
इरफान अली जरदारी साहब।
किसको वोट दोगे?
इरफान अली को, जरदारी साहब।
इरफान अली जरदारी, ये कौन है? आसिफ अली जरदारी का छोटा भाई? अच्छा, ये आप खुद जरदारी हैं, एक जरदारी सब पे बारी। अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम सलाम।
आप देंगे किसको वोट?
मैं तो पीपल्स पार्टी को।
पीपल्स पार्टी को।
जी हाँ।
कहाँ से हैं?
मैं बलूचिस्तान से हूँ।
बलूचिस्तान से हैं और देंगे वोट पीपल्स पार्टी को। वेरी गुड। आगे चलते हैं जी। हमें कौन सी बुक पढ़ रहे हो जी? Pakistan foreign policy 1947 to 2019, a concise history by Abdul Sattar. अस्सलाम वालेकुम ब्रदर।
वालेकुम सलाम।
मैंने भी ये किताब पढ़ी हुई है।
जी।
मैं भी थोड़ी देर पहले तक सी एस एस की तैयारी ही कर रहा था, सी एस एस एग्ज़ाम दे रहा था, अभी भी शायद दूंगा, लेकिन अभी थोड़ा सा इस तरफ आ रहा हूँ। थोड़ा सा अपना चैनल बनाया है Mask Reporter के नाम से, थोड़े इलेक्शन सीज़न में सर्विस कंडक्ट कर रहे हैं। आज पूछ रहे हैं यंग वोटर से उनकी चॉइस, किसको देंगे वोट आप?
यार फ़िलहाल तो हम अभी आपको जैसे पता है सिविल सर्वेंट जो है वो कभी इलेक्शंस और इन चीज़ों में नहीं पड़ना चाहता हूँ। तो अब मेरा भी यही ख़्याल है कि जितना भी इलेक्शंस और इन चीज़ों से दूर रहें तो बेहतर होगा। और बाकी जो चॉइस की बात है तो कुछ देर पहले की बात है कि मैं pmln को सपोर्ट कर रहा था और मेरा अभी स्टांस भी यही था कि मतलब प्रोग्रेसिव है वो, तो इस वजह से मैं उसको सपोर्ट कर रहा था। पर अभी जो मतलब मुल्क में जो चल रहा है जो हाँ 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 नहीं, अभी थोड़ा सा बहुत मैं सोच रहा हूँ कि आ, मैं टिल्टेड टुवर्ड pti हूँ अभी जो मतलब नाइंसाफ़ी और
स्टांस चेंज हुआ है या वहीं पे स्टांस खड़ा है? चले आपके लिए आपके लिए मैं थोड़ा आसान कर देता हूँ। आप ये बताएं कि अगर साफ़ एंड शफाफ इलेक्शंस हों तो कौन सी पार्टी जीतेगी?
अगर साफ फिर तो pti ही जीतेगी। जी।
इन भाई का भी यही ख्याल है कि अगर साफ़ एंड शफाफ इलेक्शन हों तो pti जीतेगी। Thank you brother. अच्छा जी, यहाँ पे पाँच से छः स्टूडेंट्स बैठे हुए हैं, शायद ग्रुप स्टडी कर रहे हैं, तो इन ग्रुप में जाते हैं और वन बाय वन पूछते हैं कि क्या चॉइस होगी। अस्सलाम वालेकुम जी, ग्रुप स्टडी हो रही है जी, कौन सी इंग्लिश पढ़ रहे हैं?
सब स्टूडेंट्स तो मैं इनको पढ़ाता हूँ। हाँ ये स्टूडेंट है। डिफरेंट ये बलूचिस्तान से है ये सिंध से है।
यहाँ पे ये इनके टीचर हैं और सीएसएस के मेंटोर हैं। ये सब लोग सीएसएस के स्टूडेंट्स हैं। तो यहाँ पे ओपन एयर क्लास हो रही है। तो डिफरेंट प्रोविंसेस से स्टूडेंट्स हैं। तो यहाँ पे हमें ज़ाहिर बात एक डाइवर्स पॉलिटिकल ओपिनियन देखने को मिलेगी। वन बाई वन से पूछते हैं कि इनकी पॉलिटिकल चॉइस क्या है। सबसे पहले तो आपके टीचर से पूछेंगे। तो सर क्या आप क्या कहते हैं? किसको देंगे आप वोट?
मैं तो वोट इमरान खान को दूंगा।
pti?
जी जी pti को दूंगा।
सर इसके पीछे कोई ख़ास रीज़न?
ख़ास रीज़न तो यही है कि आपने देखा कि इस सेवेंटी ईयर गुजर गए इस मुल्क इस मुल्क में क्या नहीं होता रहा। लेकिन सबसे बड़ी बात हर एक ने दावे तो कर दिए कि मैंने काम कर दिया उसने काम कर दिया। pti ने अगर कोई कह दे कि इस तरह परफॉर्मेंस नहीं किया या ये वो मैं अपनी ज़ात की बात करता हूँ। तीन मेरे घर में मरीज़ बन गए दिल के मरीज़। तीनों का इलाज फ्री हो गया इतने पैसे नहीं थे हमारे पास लेकिन वो सेहत कार्ड पे हो गया। तो हमारे लिए सबसे बड़ी बात है सेहत कार्ड ही सबसे बड़ी बात है उसकी।
सर मैंने और भी फील्ड में निकल के सर्वेस किए हैं, कुछ मैंने सर्वेस देखे भी हैं जो मेन स्ट्रीम मीडिया पे आ रहे हैं। एक मेजर चंक ऑफ पॉलिटिकल जो वोटर्स हैं ना, जो जिनका इंक्लिनेशन है pti की तरफ, अगर उनसे पूछें तो उनकी जो एक मेजर रीज़न है वो यही कहते हैं कि हेल्थ कार्ड। और वाकई जो हेल्थ कार्ड थी, ये मैं कर रहा हूँ कि जो यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज है उस सिलसिले में एक बहुत बड़ी एफर्ट थी जो कि pti की गवर्नमेंट ने ली। अगर pti की गवर्नमेंट के तीन सालों में हम कोई बोले ना कोई एक बड़ा प्रोजेक्ट जिससे मैसेज को फ़ायदा हुआ, कॉमन लोगों को फ़ायदा हुआ, वो था हेल्थ कार्ड। और तकरीबन हर गरीब घराने में एक या दो लोगों ने, बल्कि बहुत बाज़ घरानों में तो बहुत सारे लोगों ने इससे फ़ायदा उठाया और एक ये बहुत बड़ा इनिशिएटिव था। इसका हमें क्रेडिट लाजमी देना चाहिए। Sir I do agree with you.
Thank you.
Brother आप किसको देंगे वोट?
इमरान खान।
क्या बोलें जी?
इमरान खान को।
तो जो शागिर्द हैं वो भी उस्ताद को फॉलो कर रहे हैं इमरान खान। ब्रदर आप किसका आपका वोट किसके लिए?
इमरान खान को सपोर्ट करेंगे हम लोग, क्योंकि वो तब्दीली लाएगा इंशाल्लाह, हमें उम्मीद है।
आपका वोट भी इमरान खान के लिए?
क्योंकि जो पुराने सियासतदान हैं वो अपनी जागीरदारी या वो अपने लोगों को फ़ायदा दे रहे हैं। इमरान खान अपने लोगों को फ़ायदा नहीं दे रहा, आवाम को दे रहा है फ़ायदा।
आपका वोट?
मेरा वोट जो है जनूबी पख्तूनख्वा से मेरा वोट महमूद खान अचकज़ई को। जी।
ये बलूचिस्तान से हैं और ये कह रहे हैं कि इनका वोट है जी महमूद खान अचकज़ई। ज़ाहिर बात वो इनके रीजनल लीडर हैं। आपका वोट किसके लिए?
खान को।
इमरान खान।
इमरान खान को।
आपकी क्या रीज़न है?
यही कि उनके जो इनिशिएटिव्स हैं वो अपने लिए नहीं है, वो, वो अवाम के लिए हैं। जी।
इनका कहना है कि उनकी जो पॉलिसीज़ थी वो अवाम के लिए अच्छी थी, ठीक है, तो इसीलिए इनका वोट जो है इमरान खान के लिए। Thank you sir very much, thank you every student.